ओम नारायण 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 नारायण। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Sooryavanshi की Release के बारे में और साथ में ही क्या अब Multiplex चेन या जो Theatre ओनर्स हैं उन्हें बॉलीवुड की मोनोपोली से अपने आप को मुक्त करने का समय आ गया है, इसी विषय के बारे में आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले Sooryavanshi की Release को लेकर हम बात करते हैं। अभी हाल ही में उसकी Release Date को रिवील किया गया है और उसके साथ में ही कई सारी शर्तें उन्होंने सामने रखी है। देखिए, पिछले वर्ष मार्च 2020 में Sooryavanshi Release होने वाली थी और उसके बाद में लॉकडाउन लग गया। फिर लगा कि शायद Diwali पर तो फिल्म Release होकर ही रहेगी, पर तब पता नहीं था कि भाई लॉकडाउन इतना आगे बढ़ता जाएगा। फिर अक्टूबर में जाकर केंद्र सरकार ने थिएटर्स को खोलने की परमिशन तो दे दी, पर 50% ऑक्यूपेंसी के साथ में। पर उसके बाद भी फिल्म के Release को लेकर कोई भी ऐसा कंफर्मेशन नहीं आ रहा था। बीच-बीच में ऐसी न्यूज़ आ रही थी कि शायद OTT पर फिल्म को Release कर दिया जाएगा, पर जो फिल्म के मेकर्स हैं उनकी तरफ से बार-बार इस खबर को डिनाई किया जा रहा था, मना किया जाता जा रहा था कि भाई हम Theatre में ही फिल्म को Release करेंगे। और अक्टूबर में थिएटर्स खुलने के बाद भी फिल्म को इसलिए Release नहीं किया गया क्योंकि तब तक महाराष्ट्र में थिएटर्स खोलने की परमिशन नहीं दी गई थी। महाराष्ट्र में एक महीने बाद में यानी November में उसकी परमिशन दी गई थिएटर्स खोलने की। और मुंबई एक सबसे बड़ा मार्केट है बॉलीवुड के लिए, तो वो उसको छोड़ नहीं सकते थे। पर November में फिल्म आ, मतलब थिएटर्स को खोलने, जो 50% ऑक्यूपेंसी के साथ में देश भर में थिएटर्स ज़रूर खुले, पर फिर भी लोग Theatre में आने के लिए तैयार नहीं थे और इसलिए बॉलीवुड भी डर रहा था फिल्म को Release करने से। उसके बाद जनवरी में दो बड़ी फिल्मों को Release किया गया, एक है तेलुगु फिल्म क्रैक और उसके अगले हफ्ते मकर संक्रांति के उत्सव सुअवसर पर मास्टर को Release किया गया तमिल और हिंदी दोनों भाषाओं में। और उन फिल्मों ने कई सारे रिकॉर्ड्स तोड़े। क्रैक तो रवि रवि तेजा के करियर की हाईएस्ट ग्रोसिंग फिल्म भी बन गई, अच्छा खासा उन्होंने कलेक्शन किया। पर फिर भी बॉलीवुड की तरफ से कोई भी ऐसी न्यूज़ नहीं आ रही थी कि वो अपनी फिल्मों को कब Release करेंगे, Release Date वगैरह वो रिवील नहीं कर रहे थे। शायद बॉलीवुड के मन में यही डर होगा कि लोग आएंगे या नहीं थे, लोग आएंगे या नहीं हमारी फिल्में देखने के लिए। पर अभी जाकर जब केंद्र सरकार ने ये परमिशन दे दी 100% ऑक्यूपेंसी के साथ में Theatre खोलने की, तो उसके बाद धीरे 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 अभी फिल्मों की Release Date सामने आ रही है बॉलीवुड के बड़े बड़े फिल्मों की। पर अभी भी महाराष्ट्र में हंड्रेड हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेंसी की परमिशन नहीं दी गई है महाराष्ट्र सरकार की तरफ से, केवल केंद्र सरकार ने परमिशन दी है। और हो सकता है कि पिछली बार की तरह एक महीने बाद में, यानी शायद मार्च के पहले हफ्ते में या दूसरे हफ्ते में 100% ऑक्यूपेंसी के साथ में थिएटर्स को खोलने की परमिशन महाराष्ट्र सरकार देगी और उसके बाद में फिर बड़ी-बड़ी फिल्में Release होना शुरू हो जाएंगी। वैसे भी 11 मार्च को रूही Release हो रही है, राजकुमार राव, वरुण शर्मा उसमें मुख्य भूमिका में है, उसके बारे में हमने अभी थोड़ी देर पहले ही बात की है। और अभी ये कहा जा रहा है कि Sooryavanshi 2 April को Release होने वाली है, पर मेकर्स ने ये कहा है कि हम हमारी फिल्म को केवल Single Screen Theatres में और नॉन नेशनल यानी जो जिन जिनकी कोई बड़े बड़ी Multiplex चेन नहीं है, ऐसे छोटे छोटे Multiplex में ही केवल हमारी फिल्म को Release करेंगे। यानी जो बड़े Multiplex चेन है जैसे कि PVR, Cinepolis, Cinemax वगैरह, इनमें हम हमारी फिल्म को Release नहीं करेंगे, ऐसा Sooryavanshi के मेकर्स ने कहा है। इसके पीछे का रीज़न ये है कि मतलब रीज़न ये बताया जा रहा है इसके मेकर्स की तरफ से कि हमने 70% टिकट रेवेन्यू में से शेयर मांगा, जो जिसके लिए Multiplex ओनर्स तैयार नहीं है। सिंगल स्क्रीन ओनर्स ने तुरंत हाँ कर दी कि ठीक है आप ले लो 70% रेवेन्यू पर फिल्म Release करो, पर Multiplex चेन जो बड़े बड़े हैं वो इसके लिए तैयार नहीं है। पहले 50% शायद रेवेन्यू दिया जाता था, अभी फिल्म के मेकर्स जो Sooryavanshi के मेकर्स है वे 70% रेवेन्यू मांग रहे हैं। Sooryavanshi मतलब 83 के भी प्रोड्यूसर्स वही है, दोनों के दोनों को रिलायंस एंटरटेनमेंट ने ही प्रोड्यूस किया है और वो अपनी दोनों ही फिल्मों के लिए सेम डील को फाइनलाइज करने का प्रयास कर रहे हैं। यानी 70% टिकट रेवेन्यू में से शेयर उनको चाहिए और साथ में ही जो OTT release की जो विंडो है, मतलब पहले दो महीने बाद Release करने की परमिशन Release किया जाता था Theatre में Release होने के, पर अभी इसके मेकर्स चाहते कि Theatre में Release होने के एक महीने बाद तुरंत हम OTT पर फिल्म को Release करेंगे। इससे होगा ये कि OTT की तरफ से उन्हें अच्छी डील मिलेगी। जितना देरी से वे OTT पर फिल्म को Release करेंगे उतना ही आ, कम डील उनको, छोटी डील OTT Platforms की तरफ से मिलेगी। इसलिए वे Theatre में Release होने के तुरंत एक महीने बाद OTT पर फिल्म को Release करना चाहता है चाहते हैं। यानी फिल्म के जो मेकर्स हैं Sooryavanshi और 83, वे दोनों तरफ से अपने आप को सेफ रखना चाहते हैं। OTT की तरफ से भी अच्छी डील मिल जाए और यहाँ जो Multiplex चेन है या जो Theatre में फिल्म Release होगी उनके टिकट रेवेन्यू में से भी 70% शेयर इस फिल्म के मेकर्स चाहते हैं। दोनों तरफ से अपने आप को वे सेफ रखना चाहते हैं। अब देखिए, इससे हम दो बातें समझ सकते हैं, या तो ये न्यूज़ सच हो सकती है या फिर ये केवल एक पब्लिसिटी स्टंट हो सकता है। यानी शायद इस फिल्म के मेकर्स चाहते होंगे कि भाई इस फिल्म को लेकर लोग चर्चा करें, किसी न किसी प्रकार से हम न्यूज़ में बने रहे, और शायद इसी वजह से इस फिल्म के मेकर्स के द्वारा या उनके पीआर टीम के द्वारा इस न्यूज़ को मार्केट में फैलाया गया होगा ताकि लोग इस फिल्म के बारे में चर्चा करें या फिर इस फिल्म के मेकर्स के प्रति लोगों के मन में थोड़ी सी सिंपैथी बने कि भाई एक वर्ष से इस फिल्म के मेकर्स लॉस सहन कर रहे हैं, उनके पास पैसे नहीं है, कई प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, या फिर जो Multiplex ओनर्स है उनके प्रति लोगों के उनमें थोड़ी सी सिंपैथी बने, किसी न किसी प्रकार से लोगों के मन में सिंपैथी बने या लोग उनकी फिल्म के बारे में चर्चा करें। ये एक उद्देश्य हो सकता है पब्लिसिटी स्टंट, क्योंकि ऐसा लगता नहीं है कि भाई Multiplex चेन्स जो बड़े बड़े Multiplex है उनको छोड़कर फिल्म को Release किया जाएगा, क्योंकि Single Screen Theatres के जो टिकट प्राइस होते हैं वो तो वैसे भी कम होते हैं और Single Screen Theatres बचे ही कितने हैं, उंगलियों पर गिनने जितने।
ज़्यादातर सिंगल स्क्रीन थिएटर्स तो बंद ही हो चुके हैं। तो Multiplex चेन्स को छोड़कर, बड़े-बड़े Multiplex को छोड़कर फिल्म को Release किया जाएगा, इसकी संभावना बहुत बहुत कम है। इससे अच्छा तो वो डायरेक्टली OTT प्लेटफॉर्म पर अगर Release करेंगे तो शायद उन्हें वहाँ से अच्छी डील मिल जाएगी। तो इसकी संभावना ज़्यादा है कि हो सकता है कि ये केवल एक पब्लिसिटी स्टंट हो, या फिर ये भी हो सकता है कि शायद ये न्यूज़ सच हो, शायद इस फिल्म के मेकर्स सच में Multiplex ओनर्स पर एक दबाव बनाना चाहते होंगे, उन्हें डराना चाहते होंगे और उन्हें डराकर अपनी डील को वो उनसे मनवाना चाहते होंगे। ये भी हो सकता है। वैसे इसकी पॉसिबिलिटी मुझे बहुत कम लगती है, पर शायद ऐसा हो सकता है। और अगर ये सच है, अगर बॉलीवुड Multiplex ओनर्स को डरा रहा है, उन पर दबाव बना रहा है, तो भाई यही समय है Multiplex ओनर्स के लिए कि वे अपने आप को बॉलीवुड की मोनोपोली से मुक्त कर ले, फ्री कर ले अपने आप को। क्योंकि देखिए, हम वर्षों से ऐसी न्यूज़ कई बार सुनते आ रहे हैं, ये कोई पहली बार नहीं हो रहा। इस प्रकार की जो शर्तें हैं वो कई बार Multiplex ओनर्स के सामने रखी जाती है। जब भी किसी बड़े प्रोडक्शन हाउस की फिल्म Release होती है तो देखिए हमेशा हम ये बात सुनते हैं कि भाई जो बड़े प्रोडक्शन हाउस है उन्होंने ये शर्त रखी कि भाई हमें 80% स्क्रीन्स चाहिए ही चाहिए, हमें 85% स्क्रीन्स चाहिए ही चाहिए, हमें प्राइम टाइम के शोज़ चाहिए ही चाहिए। अगर तुम हमारी शर्तें नहीं मानोगे तो हम तुम्हें हमारी फिल्म देंगे ही नहीं, या हमारे प्रोडक्शन हाउस की अगली जो फिल्म आएगी वो हमें हम तुम्हें देंगे ही नहीं, या फिर जो हम हमारी फिल्म जब Release होगी तो उसके टिकट प्राइस ज़्यादा होने चाहिए, हमें ज़्यादा टिकट रेवेन्यू में शेयर मिलना चाहिए। इसलिए आपने देखा होगा जो भी बड़ी फिल्में जब Release होती है त्योहारों पर या बड़े प्रोडक्शन हाउस की जब फिल्में Release होती है <clears throat> तो उनके टिकट प्राइस डायरेक्टली डेढ़ गुना, दो गुना, ढाई गुना, तीन गुना बढ़ा दिए जाते हैं। जहाँ पर नॉर्मली डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ रुपये टिकट होता है, उनके प्राइस डायरेक्टली साढ़े तीन सौ, चार सौ, साढ़े चार सौ रुपये तक बढ़ा दिए जाते हैं। तो ये ये मोनोपोली हम बॉलीवुड की बड़े-बड़े प्रोडक्शन हाउस की हमेशा से देखते आए हैं और इसका सबसे बड़ा नुकसान होता है रीजनल फिल्मों को, प्रादेशिक फिल्मों को। महाराष्ट्र में तो मराठी फिल्मों को स्क्रीन्स तक नहीं मिलते, प्राइम टाइम में तो छोड़ ही दीजिए, बाकी समय भी उनको स्क्रीन्स नहीं मिलते। त्योहारों पर Multiplex ओनर्स को भी उनके पास कोई रास्ता ही नहीं होता, उन्हें झुकना पड़ता है इन बड़े-बड़े प्रोडक्शन हाउस के सामने और ना चाहते हुए भी उन्हें ये स्क्रीन्स देनी पड़ती है। और इसीलिए अभी ये समय है बड़े-बड़े ये जो Multiplex चेन है उनके लिए कि वे अपने आप को बॉलीवुड की मोनोपोली से मुक्त करें, क्योंकि वैसे भी लोगों के मन में बॉलीवुड के लिए एक आक्रोश है, लोगों में जो गुस्सा है। इसलिए पहले ऐसा होता था कि भाई बड़े किसी स्टार की फिल्म हो, किसी बड़े प्रोडक्शन हाउस की फिल्म हो, किसी बड़े डायरेक्टर की फिल्म हो, तो लोग बस चले जाते थे, भली फिल्म कैसी है कैसी नहीं है, रिव्यूज़ क्या है क्या नहीं, उसके बारे में लोग चिंता ही नहीं करते थे। और पहले जो रिव्यूज़ आते भी थे वो केवल इस बॉलीवुड की पपेट मीडिया के ही आते थे, ज़्यादा लोगों को अपने ओपिनियन रखने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं थे। पर अभी ऐसा नहीं है, लोग खुलकर अपने ओपिनियन रख रहे हैं, अपनी अभिव्यक्ति का आज़ादी का वो उपयोग कर रहे हैं। तो लोग अभी रिव्यूज़ देखकर जांच पड़ताल करने के बाद में ही Theatre में जाते हैं। तो वो समय चला गया जब केवल बड़े प्रोडक्शन हाउस की, बड़े स्टार की, बड़े डायरेक्टर्स की डायरेक्टर्स की फिल्में चला करती थी। तो इसलिए अभी जो Multiplex ओनर्स हैं उन्हें कुछ दूसरे रास्ते तलाशने चाहिए, उन्हें रीजनल फिल्मों को बढ़ावा देना चाहिए, उन्हें स्क्रीन्स देनी चाहिए, या फिर जो रीजनल फिल्में हैं उन्हें हिंदी में डब करवाकर उन्हें Release करने के बारे में कुछ सोचना चाहिए। जैसे कि गोल्ड माइन टेलीफिल्म्स है, प्रादेशिक फिल्मों के राइट्स खरीदते हैं, उनको हिंदी में डब करते हैं और अपने यूट्यूब चैनल पर Release करते हैं, या फिर जो टीवी चैनल्स है मूवी के उन पर गोल्ड माइन टेलीफिल्म्स के द्वारा इन फिल्मों को Release किया जाता है। तो उसी प्रकार से ये जो बड़े बड़े Multiplex चेन हैं उन्हें भी इस बारे में कुछ सोचना चाहिए, चाहे वो गोल्ड माइन टेलीफिल्म्स के साथ में कोलैब करे या और किसी, या खुद होकर ही वे इन फिल्मों के राइट्स खरीदे, उसे हिंदी में डब करे, या कुछ भी किसी न किसी प्रकार से तो उन्हें रीजनल फिल्मों को बढ़ावा देना होगा, उन्हें हिंदी में डब करके उन्हें Release करना होगा और इससे उन्हें ज़्यादा फ़ायदा होगा भविष्य में। तो ये एक बहुत अच्छा मौका है। अगर ये बात सच है कि बॉलीवुड की तरफ से इतना डराया जा रहा है, इतना धमकाया जा रहा है Multiplex ओनर्स को, तो वे यही सही समय है वे अपने आप को फ्री कर ले। क्योंकि देखिए, कोई भी जो इंडस्ट्री होती है, चाहे वो कोई बिजनेस हो या फिर कोई कंपनी हो, उनके लिए सबसे ज़्यादा मायने रखता है, सबसे ज़्यादा उनके लिए महत्वपूर्ण होता है कस्टमर सेटिस्फैक्शन, ग्राहकों की संतुष्टि। Customer satisfaction is our goal. ये हर एक कंपनी का, किसी भी इंडस्ट्री का, किसी भी उद्योग का, किसी भी बिजनेस का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है। और कस्टमर्स के साथ में ही ये कंपनीज, ये उद्योग अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स पर भी उतना ही ध्यान रखते हैं। वे अपने जो डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं उनको भी बहुत सारी वे सुविधाएं देते हैं, बहुत सारे ऑफर्स देते हैं, बहुत सारे डिस्काउंट्स देते हैं। पर दोस्तों, अगर हम बात करें फिल्म इंडस्ट्री की, तो ये दुनिया की एकमात्र ऐसी इंडस्ट्री है जो ना अपने कस्टमर्स के बारे में कोई चिंता करती है और ना ही अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स के बारे में कोई चिंता करती है। कस्टमर्स मतलब हम दर्शक, और डिस्ट्रीब्यूटर्स मतलब ये जो Theatre ओनर्स है या फिर जो Multiplex चेन है वे, क्योंकि उनके माध्यम से ही फिल्म इंडस्ट्री फिल्में हम तक पहुंचाती है। जैसे कि देखिए, कई बार यही फिल्म इंडस्ट्री अपनी फिल्मों के प्रमोशन के लिए अभिव्यक्ति की आज़ादी के नाम पर अपने ही दर्शकों की भावनाओं को पैरों तले रौंदते हैं। कई बार नहीं, ज़्यादातर ये फिल्म इंडस्ट्री अपने ही दर्शकों की भावनाओं को पैरों तले रौंदते हैं। अभिव्यक्ति की आज़ादी के नाम पर अपने ही देश की संस्कृति की जड़ें काटने का प्रयास ये लोग दशकों से करते आए हैं। तो इन्हें अपने दर्शकों की भावनाओं के बारे में तो बिल्कुल भी कोई चिंता नहीं है। और रही बात डिस्ट्रीब्यूटर्स यानी Theatre ओनर्स या फिर Multiplex चेन, तो उनके साथ ये कैसा व्यवहार करते हैं ये तो हम देख ही रहे हैं। <laughs> उनके सामने कैसी शर्तें रखी जाती है। वैसे देखा जाए तो एक वर्ष से Multiplex ये जो थिएटर्स वगैरह है वे बंद हैं, उन उनके पास किसी भी प्रकार का रेवेन्यू का कोई साधन ही नहीं था। एक वर्ष से वे बंद बंद पड़े हुए हैं सारे के सारे थिएटर्स।
तो उल्टा बॉलीवुड को तो उन्हें और कुछ, उन्हें ज़्यादा रेवेन्यू शेयर देना चाहिए था, Theatre ओनर्स को ज़्यादा रेवेन्यू शेयर देना चाहिए था, क्योंकि भाई बॉलीवुड तो चलो यहाँ से नहीं तो OTT प्लेटफॉर्म से वे उन्हें कहीं ना कहीं से तो रेवेन्यू मिल रहा था, चाहे वो म्यूज़िक के राइट्स बेचे या सैटेलाइट राइट्स बेचे या फिर जो डिजिटल राइट्स है वो बेचे, किसी ना किसी प्रकार से OTT से या म्यूज़िक राइट्स से वगैरह उन्हें उनका उन्हें रेवेन्यू तो मिल रहा था ना। पर जो Theatre ओनर्स है वे तो बंद है एक वर्ष से, तो उल्टा बॉलीवुड की तरफ से उन्हें ज़्यादा रेवेन्यू शेयर दिया जाना चाहिए था। देखिए, मैं मानता हूँ कि जो Multiplex चेन है वे जो पॉपकॉर्न वगैरह के ज़्यादा रेट लेते हैं, उसके कारण से बहुत से लोग नाराज़ हैं, और वो मुझे भी वो वो तो उस कारण से सबके मन में एक गुस्सा है ही Multiplex चेन के लिए कि भाई वे इतने पैसे क्यों लेते हैं। हालांकि मैं ये नहीं कहूँगा कि जो Multiplex चेन है उन्हें साढ़े तीन सौ रुपये का पॉपकॉर्न बिल्कुल बीस तीस रुपये में चालीस रुपये में बेचना चाहिए, क्योंकि वो भी पॉसिबल नहीं है। आ, क्योंकि अब वो जिस प्रकार की सुविधा देते हैं, कोई अगर रास्ते पर कोई पॉपकॉर्न बेचे वो एक अलग बात होती है, पर अगर हम जो एक लग्जरियस एक्सपीरियंस हमें Multiplex में मिलता है तो ऑब्वियसली उसके हिसाब से रेट ज़्यादा होना चाहिए, पर इतना भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Multiplex चेन आराम से 50% तक अपने रेट्स कट कर सकते हैं। जो भी चाहे वो समोसा बेच रहे हो, पॉपकॉर्न बेच रहे हो, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह बेच रहे हो, उसमें वे 50% तक अपने रेट्स कट कर सकते हैं। हाँ, बिल्कुल ही 20, 30, 40 रुपए में पॉपकॉर्न बेचना चाहिए ये मैं नहीं कहूँगा, ये पॉसिबल भी नहीं उनके लिए, क्योंकि Multiplex में एक लग्जरियस एक्सपीरियंस हमें मिलता है, वहाँ का जो इंटीरियर है, इतना सारा जो उनका इन्वेस्टमेंट है, इतने सारे लोग वहाँ पर जो काम के लिए हैं, तो उस एक्सपीरियंस के, उस सर्विस के वे ऑब्वियसली पैसे लेंगे ही। पर हाँ, कुछ रेट्स उनको भी कट डाउन करने चाहिए अपने ग्राहकों के लिए, कुछ डिस्काउंट्स वगैरह उनको दिए जाना, ग्राहकों को देना चाहिए ताकि लोग अट्रैक्ट हो, लोग आए उनके पास में। क्योंकि देखिए, मूवी Theatre में जाकर देखना ये कोई आवश्यकता नहीं है, मूलभूत जीवनावश्यक ऐसी आवश्यकता नहीं है, जैसे खाना, रोटी, कपड़ा, मकान जो भी है, ये आवश्यकताएं हैं, इनके बगैर हम जी नहीं सकते। पर मूवी एक्सपीरियंस ये कोई ऐसी चीज़ नहीं कि जिसके बगैर लोग जी नहीं सकते। तो इसके लिए लोगों को एक प्रकार की आदत लगना ज़रूरी है। अगर एक बार आदत लग जाती है भाई Theatre में हमें जाना है, तो भाई लोग फिर खर्च करते हैं, चलो एंजॉय करते हैं, चलो चलते हैं। पर एक बार अगर ये आदत टूट जाती है ना, तो दोबारा से लोगों को वो आदत लगवाने के लिए उन्हें भी थोड़े डिस्काउंट वगैरह देना आवश्यक है। वैसे मैंने ये नहीं कहूँगा कि ये कोई अच्छी आदत है Theatre में जाकर हर हफ्ते पैसे खर्च करना, पर मैं उनके पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ, Theatre ओनर्स के पर्सपेक्टिव से। तो आप कोई जीवनावश्यक वस्तु नहीं बेच रहे हैं, आप एक एक्सपीरियंस बेच रहे हैं, और ये इस एक्सपीरियंस की अगर लोगों को आदत लगानी है तो उन्हें बार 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 आपको उन्हें अपने पास बुलाना होगा, और उसके लिए कुछ ना कुछ आपको उन्हें ऑफर्स देने चाहिए, डिस्काउंट्स देने चाहिए, टिकट रेट्स कुछ कम करने चाहिए। और बॉलीवुड को भी ये बात समझनी चाहिए कि भाई अभी ये तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये टिकट्स अगर आप रखेंगे, ऊपर से उसमें भी सेवेंटी परसेंट रेवेन्यू भी चाहिए, तो थिएटर्स ओनर्स के लिए भी, Theatre ओनर्स के लिए नुकसानदायक ही है। तो वे अपने अगर टिकट के रेट्स बढ़ा देंगे तो ये दर्शकों के लिए भी बहुत, दर्शक तो वैसे भी आने के लिए तैयार नहीं है, तो उल्टा आपको अभी हर प्रकार से सोचने की आवश्यकता है, दर्शकों के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, Multiplex ओनर्स के भी पॉइंट ऑफ व्यू से भी। और इन सारी बातों की अपेक्षा बॉलीवुड को आज जिस बात पर सबसे ज़्यादा फोकस करने की आवश्यकता है वो है अपने कंटेंट पर। जो भी जो प्रोपेगेंडा फिल्में बार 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 कुछ फिल्म मेकर्स बनाते हैं, भाई उनसे आप लोग दूरी बनाइए। मैं जो बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउस है उनसे भी कहना चाहूँगा कि भाई बस हो गया, अब ये लोग ऊब चुके हैं अपने ही देश, अपनी ही संस्कृति, अपनी ही सुरक्षा बल, अपनी ही भारतीय सेना, उनके बारे में ये जो प्रोपेगेंडा फिल्में बनाई जाती है, अपने ही देश की संस्कृति को बार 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 निगेटिव, उसके बारे में निगेटिविटी देखना, ये कोई पसंद नहीं करता है। अपनी ही फैमिली वैल्यूज़ का मजाक उड़ते हुए देखना, ये कोई पसंद नहीं करता है। आपको भले ही लगता होगा कि भाई हम ये बड़ा सेक्सुअल लिबरेशन को प्रमोट कर रहे हैं, हम बड़ा नक्सलियों को क्रांतिकारी दिखा रहे हैं, ये, ये आप अपने पैरेलल यूनिवर्स से बाहर निकलिए। लोग ऊब चुके हैं ये सब देख देख कर, इसी कारण से लोगों के मन में आपके लिए इतना आक्रोश है। पर मुझे लगता नहीं कि बॉलीवुड सुधरने के लिए तैयार है, क्योंकि पिछले एक वर्ष से हम देख रहे हैं किस प्रकार का कंटेंट ओटीटी पर Release होते जा रहा है। ऐसा लग रहा है कि भाई बॉलीवुड तो मतलब लोगों की भावनाओं की बिल्कुल कदर ही नहीं करता। ये तो मैंने पहले ही कहा कि भाई बॉलीवुड तो अपने दर्शकों की भावनाओं को पैरों तले रौंदता ही है, पर अगर बॉलीवुड को सर्वाइव करना है तो उससे अभी बदलने की आवश्यकता है। ये जो प्रोपेगेंडा फिल्म मेकर्स है इनसे दूरी बनाइए, कुछ ढंग की फिल्में बनाइए, अपने देश अपनी संस्कृति के बारे में कुछ अच्छा मैसेज दे सके समाज को, कुछ ऐसी फिल्में बनाइए, बाहर आइए अपने इस पैरेलल यूनिवर्स से। बाकी दोस्तों आप इस पूरे विषय के बारे में क्या सोचते हैं मुझे आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। जय श्री राम, वंदे मातरम।